Hi friends, welcome back to my channel Gopi Tiwari. और कैसे हो आप सब? और आज जो है त्र्यंबकेश्वर में हमारा है तीसरा दिन, तो आज हम लोग जो है सुबह दर्शन करने आए हैं और दर्शन करने के बाद आज हम लोग जो है निकल जाएंगे शिरडी के लिए। तो ये देखिए सुबह हम लोग आ गए हैं दर्शन के लिए, तो अंदर मैंने दर्शन कर लिए हैं। और ये बाहर यहाँ पर जो है अंदर जो अभिषेक वगैरह होता है शंकर जी का, वो यहाँ पर जल आता है। और यहाँ पर जो है ये अंगूठे के आकार के तीन जो है बने हुए हैं, जिन्हें ब्रह्मा विष्णु महेश कहते हैं। और ये देखिए कुंड सा है, इसमें जो है पानी आता है, जो अंदर भोले बाबा का जो भी अभिषेक होता है वो यहाँ से यहाँ जो है एकत्रित होता है पानी। तो ये देखिए ये बाहर भी एक शिवलिंग बना हुआ है, अंदर का तो हम लोग स्पर्श नहीं कर सकते हैं, अंदर अलाउ नहीं होता है। तो यहाँ पर बाहर हम लोग जो है बेलपत्री फूल वगैरह जो लिए थे, सावन का महीना है, सावन का महीना था तो वही हम लोग चढ़ा रहे हैं। और उसके बाद ये देखिए बाहर से मैं आपको पूरा मंदिर दिखा रही हूँ। तो ये देखिए सावन का महीना भी था जब मैं गई थी, तो वहाँ पर भीड़ काफ़ी थी। आप देख सकते हैं भीड़ बहुत ही ज़्यादा है। तो यहाँ पर दर्शन हम लोगों ने कर लिए थे और उसके बाद हम लोग आज चले जाएंगे शिरडी। तो हम लोगों ने चाय और बड़ा पाव हम लोगों ने खाए हुए हैं। बेटा जो है रूम पर ही था क्योंकि उसका मन नहीं था आने का, और उसने सुबह पूजा भी की थी, पूजा में बैठा था तो वो गया था थक, इस वजह से वो नहीं आया है। और हम तीनों जो है बड़ा पाव का एंजॉय ले रहे हैं। और बस बड़ा पाव खाने के बाद हम लोग जो है जाएंगे रूम पर, और कैब हम लोगों ने जो है बुक कर ली है शिरडी के लिए। तो बड़ा पाव बहुत ही टेस्टी था, आप देख सकते हैं एक्सप्रेशन मेरे। तो वैसे भी मुझे बड़ा पाव बहुत ही पसंद है, लेकिन शिरडी और त्र्यंबकेश्वर का थोड़ा ज़्यादा ही फेमस रहता है। उसका टेस्ट वगैरह, टेस्ट वाइज अगर देखा जाए तो बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है शिरडी और त्र्यंबकेश्वर के बड़े का। तो बड़ा पाव तो हर जगह मिलने लगा है अब, लेकिन टेस्ट वो नहीं रहता है, तो इसलिए हम लोगों ने जो है बड़ा पाव खाने के बाद ये देख सकते हैं आप, मैंने आपसे बोला था मैंने कैब कर ली है, तो कैब जो है हो गई है। तो हम लोग जो है निकल दिए हैं अब शिरडी के लिए। तो सभी जो है सामान जमा लिया कैब में। अच्छा, ये कैब हमारी त्र्यंबकेश्वर से शिरडी के लिए टोटल हुई थी बाईस सौ में। तो यहाँ से नासिक तक कैब ने छोड़ा था, उसके बाद वहाँ से एक इयॉन या कोई सी गाड़ी थी, मुझे नाम जो है शायद ध्यान नहीं है। और देखिए आप बारिश भी हो रही है, क्योंकि उधर से शिरडी तक बारिश बराबर होती रही है, क्योंकि सावन का महीना भी था। तो ये देखिए ये मैंने गाड़ी भी चेंज हमारी हो गई है। तो अब यहाँ से हम दूसरी गाड़ी में जाएंगे, लेकिन किराया जो है टोटल पूरा बाईस सौ लगा हुआ है। तो बड़े आराम से हम लोग जो है शिरडी पहुँच गए हैं।
तो बस दूसरी गाड़ी में हम लोग शिफ्ट हो गए हैं और बस हम लोग जा रहे हैं। और ये देखिए मैं रास्ते का आपको व्यू दिखा रही हूँ। और बस थोड़ी ही देर में हम लोग जो है त्र्यंबकेश्वर से नासिक पहुँच गए थे एक डेढ़ घंटे में और दो घंटे में हम लोग नासिक से शिरडी पहुँच गए थे। तो रास्ते में जो है कुल दो तीन, साढ़े तीन चार घंटे हम लोगों को लग गए थे और कैब से थे तो ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई थी। तो यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ आपको रास्ते का व्यू। और बस रास्ते में जो है हम लोग एक जगह रुके हुए थे चाय वगैरह के लिए तो बस वहीं पर जो है हम लोग चाय पी रहे हैं। ड्राइवर को भी पीनी थी तो हम लोग जो है रुक गए थे चाय पीने के लिए और बस चाय पी के सीधा हम लोग शिरडी में ही रुकेंगे जाकर। तो यहाँ पर हम लोग सब पी रहे हैं चाय। बच्चों का, बच्चों ने शायद चाय नहीं ली थी, फ्रूटी वगैरह ली थी। और बस हम लोग जो है चाय पीने के बाद सीधे जो है शिरडी में ही रुकेंगे जाकर, रास्ते में नहीं रुकेंगे और बस चाय पी लेंगे, बस निकलेंगे यहाँ से। तो बस चाय पी ली हम लोगों ने, अब हम लोग निकल दिए हैं। रास्ते का मैं व्यू दिखा रही हूँ आपको और काफ़ी अच्छा वहाँ का मौसम भी अच्छा है अगर आप लोग गए हुए हों और व्यू भी काफ़ी अच्छा है, हरियाली है चारों साइड तो काफ़ी अच्छा व्यू है। तो बस हम लोग सभी बैठे हुए हैं, बस थोड़ी देर में ही पहुँच जाएँगे। और ये जो है हम लोग शिरडी जो है पहुँच चुके हैं और अब हम लोग जो है जा रहे हैं आश्रम पे। ये देखिए अनार वगैरह जो मिलते हैं किनारे, यहाँ से अनार वगैरह जो है छिले हुए मिलना शुरू हो जाते हैं। हाँ, एक ये आश्रम है जो ये निकल गया है पीछे और मैं रुकूंगी आगे वाले आश्रम में। तो यहाँ पे जो है बाबा जी के कई आश्रम हैं, तो वो जो है काफ़ी बड़ा आश्रम है, तो वहीं पर हम लोग रुकेंगे जाकर। तो बस ये देखिए आश्रम भी आ गया है, इसको साईं आश्रम के नाम से जानते हैं। और यहाँ पर जो है कैब मेरी अंदर गई तो बस उन्होंने क्या हुआ, गेट कीपर जो बैठे हुए हैं उन्होंने जो है सामान वहीं पर उतरवा दिया। और क्योंकि ना कैब को, कैब वाला बोल रहा था कि अंदर तक मैं छोड़ देता हूँ, लेकिन गेट कीपर जो होते हैं वो उन्होंने नहीं जाने दिया। तो कोई बात नहीं है। अब ये क्या हो गया है, अब ये ट्रॉली वहाँ पर शिरडी में चल दी है, तो ये ट्रॉली से काफ़ी आराम हो जाता है। आप जो है आराम से अपना सामान निकाल सकते हैं और सामान निकालने के बाद आप आराम से, रूम जो है यहाँ से काफ़ी दूर है, ये बहुत ही ज़्यादा जगह में बना हुआ है, तो काफ़ी थकान भी हो जाती है।
तो एक ये जो ट्रॉली चली है, ये बहुत ही अच्छी चली है। अच्छा पहले मैं जब गई थी तीन चार साल पहले, तब ये ट्रॉली का सिस्टम यहाँ पर नहीं था। पहले भी मैं यहीं पर रुकी थी। और बस बच्चे अपने जो है ट्रॉली ले जा रहे हैं। और यहाँ से मैं आपको ये दिखा रही हूँ, आश्रम जो रूम हमारा है हाँ यहाँ पर ये जगह जो हम लोग पहुँच गए हैं इस जगह पर। तो यहाँ पर क्या है, इस जगह पर जो है रूम की पर्ची कटती है। तो यहाँ पर आधार कार्ड वगैरह लग करके आपको साढ़े छः सौ रुपये में एसी रूम मिल जाता है। तो यहाँ पर जो है मैं भी खड़ी हूँ बाहर, बच्चा भी खड़ा है और हाँ अब ये क्या है, मैं इसी सीढ़ियों पर बैठ जाऊँगी और ये लोग जो है पर्ची अंदर कटवाने गए हैं। तो भीड़ बहुत ही कम थी, ज़्यादा भीड़ नहीं थी तो पर्ची बड़े आसानी से कट गई थी। तो बस पर्ची कट गई है, अब हम लोग जाएँगे रूम के साइड। तो रूम में क्या है A B C D E F G H I J करके जो है ब्लॉक बने हुए हैं। तो हमें रूम मिला है शायद से बी ब्लॉक में। तो हम लोग जो है जाएँगे। तो बस हम बैठे हुए हैं बाहर तो अंदर से ये लोग बस पर्ची कटवा लेंगे। पर्ची जो है कट गई है। अब हम लोग जा रहे हैं रूम के साइड। यहाँ पर ये रिसेप्शन है, यहाँ पर जो है और ये जो है यहाँ से ऊपर जो है खाने का है। तो बस रूम के साइड जा रहे हैं। तो रूम मैंने आपको बताया ए बी सी डी करके ब्लॉक बने हुए हैं तो शायद से मुझे बी ब्लॉक में मिला है। तो आप देख ही सकते हैं कितनी दूराई है। गेट से जो है मैं आपको दिखा रही हूँ तो गेट से काफ़ी दूराई है। तो वहाँ से क्या है, ये जो ट्रॉली चली है, ये काफ़ी मददगार है, बहुत ही आराम मिलता है इन ट्रॉलियों से। आप देख सकते हैं, अभी भी जो है ब्लॉक जिसमें रूम मिला है वो अभी नहीं आया है। आप दूर तक देख सकते हैं, जो वो बड़ी सी बिल्डिंग दिख रही है, वहाँ पर जो है रूम का सिस्टम है। लेकिन आप देख सकते हैं दूराई बहुत ही ज़्यादा है। तो बस यहाँ पर एक साइड ये टॉयलेट वगैरह बना है, राइट हैंड साइड, और जैसे कोई नहीं रूम लेता है तो टॉयलेट वगैरह में वॉशरूम बना हुआ है तो यहाँ पर नहावा धोई अपनी करके जो है आगे दर्शन करके और काफ़ी जगह पड़ी हुई है, वहाँ पर लोग अपने आराम करते हैं और बस दर्शन करके चले जाते हैं जिन्हें ठहरना नहीं होता है। और ये देखिए अब चाय का भी स्टॉल राइट हैंड साइड पर था तो मैं बाद में आपको डिटेल में दिखाऊँगी। तो बस ये मैं जा रही हूँ रूम की तरफ़। ये देखिए आप, ये जो है ट्रॉली जो है बच्चों की फंस रही है ईंटों में। तो ये देखिए अब आ गया है ब्लॉक। अब कौन सा ब्लॉक है, शायद से मोबाइल में कैच हो पाया हो तो मैं आपको दिखाती हूँ। शायद से बी ब्लॉक है। तो जो जैसा कि मैंने आपको बताया A B C D block करके रहते हैं तो उसी में रुकना होता है। तो बस ये हो गया।
अंदर यहाँ पर रूम है हमारे, रूम जो है मिला हुआ है। तो हम लोगों ने किया है दो दिन के लिए रूम तो साढ़े छः छः सौ का है। तो यहाँ पर वैसे भी दो दिन का ही अलाउ रहता है रूम और दो दिन के बाद अगर आपको तीन चार दिन रुकना है तो आपको जो है रूम को जो क्या है, रूम इशू कराना पड़ेगा दोबारा से। मतलब पैसे जमा करने पड़ेंगे और वो रूम आपका चेंज हो जाएगा, दूसरा आपको रूम मिलेगा। तो ऐसा ये सिस्टम है यहाँ पर, क्योंकि मैं जा रही हूँ छः सात साल से, काफ़ी साल हो गए, छः सात से ज़्यादा हो गया है। बीच में मैंने थोड़ा, मैं नहीं जा पाई तीन चार साल, कोरोना भी चल रहा था उस वजह से। तो बस अब रूम की जो है, जो भी प्रोसेस था लिखा पढ़ी का, वो सारा हो गया है कंप्लीट। अब हम लोग जा रहे हैं रूम की तरफ़। तो यहाँ पर क्या है, लिफ्ट का भी सिस्टम बना हुआ है। तो बस लिफ्ट में, क्योंकि तीसरी मंजिल पे शायद से हम लोगों का रूम था, तो बस हम लोग लिफ्ट में आ गए और आने के बाद ये देखिए रूम में भी पहुँच गए हैं। रूम में आपको दिखा रही हूँ, लेटरिन बाथरूम अलग अलग हैं। और बस यहाँ पर ये बैग वगैरह आप रख सकते हैं और थ्री सीटर ये रूम होता है। अगर आपको फोर, जैसे हम लोग चार लोग थे ना, तो हम लोगों ने क्या किया, एक गद्दा और बेडशीट और पिलो सारी जो है एक एक्स्ट्रा ले ली थी, तो वो जो है नीचे बिछ गई थी। तो ये मेरी चारों की व्यवस्था हो गई लेटने की। तो काफ़ी अच्छा और बड़ा रूम है, आपको मैं दिखा रही हूँ। और यहाँ पर ये बड़ी खिड़की भी लगी हुई है। और बस थोड़ी देर बाद हम लोगों ने बस सामान वगैरह रखा। उसके बाद हम लोगों को लगी थी भूख, हम लोगों ने रास्ते में खाना तो खाया नहीं था, बड़ा पाव जो है खा करके वहाँ से चले थे। तो बस बच्चों को और हम दोनों को लगी थी भूख, तो बस हम लोग जो है लिफ्ट से ही नीचे जा रहे हैं। और नीचे जाने के बाद हम आपको दिखाएँगे जो है भोजनालय बना हुआ है खाने का, तो वो मैं आपको दिखा रही हूँ, उसका पूरा सिस्टम आपको दिखाऊँगी कैसे क्या है। अगर आप नहीं गए हैं तो समझ लीजिए, अगर गए हैं तो बहुत ही अच्छा है। तो बस हम लोग क्या है जा रहे हैं ट्रस्ट की तरफ। तो ये आप देख सकते हैं, ये जीनों से जा कर के सीढ़ियों से हम लोग जाएंगे ऊपर और यहीं पर बना हुआ है ट्रस्ट खाने का। तो जहाँ से मैंने पर्ची कटाई थी उसके जस्ट बगल में जो सीढ़ियाँ थी उनसे ही ऊपर जाना है और ये वहीं खाने का भी है। तो बस हम लोग जो है आ गए हैं। आज क्या है, वैसे तो दस रुपए की पर्ची कटती है, आज यहाँ पर खाना फ्री था। बीच बीच में क्या है, खाना फ्री भी रहता है। कोई जो सेठ लोग हैं तो वो क्या करते हैं, रुपए जमा कर देते हैं और वहाँ उस दिन जो है खाना फ्री हो जाता है, नहीं तो दस रुपये।
तो थाली हम लोगों ने ले ली है और बस इनमें जो है खाना परोसवाना है। तो सबसे पहले ये लोग जो है चावल परोसते हैं और चावल पर ही डाल, दाल जो है डालते जाते हैं। तो दाल होती है और दो सब्जी होती है, एक रसे की और एक सूखी।
तो बस ये देखिए चावल हम लोग डलवाएँगे। प्लेट में ये चावल इस तरीके से डाल देते हैं। और पहले क्या था, यहाँ पर सिस्टम थोड़ा अलग था। दूसरे ट्रस्ट में अभी भी शायद वो है सिस्टम, उसमें तो हम गए नहीं थे। तो इस तरीके से ये भोजन वहाँ पर मिलता है।
तो ये हो गया हम लोगों का खाना। एक जो है चावल में दाल पड़ गई और एक ये सब्ज़ी है और ये देख सकते हैं आप तीन तरह की, दो सब्ज़ी और एक दाल और ये रोटी। तो रोटी काफ़ी बड़ी थी तो हम लोगों ने ये चावल और एक ही रोटी ली है क्योंकि खाना बर्बाद नहीं करना चाहिए भाई। तो बस हम लोगों ने खाना खा लिया और उसके बाद ये देखिए
और बस खाना खाने के बाद हम लोग पहुँच गए थे।
चाय कैंटीन पर। ये देखिए कैंटीन, ये देखिए आप कैंटीन बनी हुई है। तो यहाँ पर क्या है, दो रुपए की हाँ दो रुपए की चाय है और इसमें बोर्ड में यहाँ पर तीन रुपए का दूध है इस तरीके से। तो यहाँ पर हम सभी ने जो है चाय वगैरह पी और उसके बाद जो है हम लोग चले गए थे रूम पर। ये देखिए चाय पी रहे हैं हम लोग। तो हम सभी ने जो है चाय पी है और यहाँ पर बहुत ही सस्ती चाय है। आप लोगों को अगर पता हो, आप लोग गए हो तो दो रुपए की चाय यहाँ मिलती है, तीन रुपए का दूध मिलता है और कॉफ़ी कितने की मिलती है, शायद चार रुपए की, ऐसे ही कुछ है। तो ये देखिए हम लोग बस चाय पी रहे हैं, आप देख सकते हैं बेटी का कितना मुँह चल रहा है, कुछ बोल रही है बीच में। और यहाँ पर मैं ऊपर से वॉइस ओवर करती हूँ इस वजह से। तो बस हम लोग जो है चाय का आनंद ले रहे हैं। चाय बहुत ही अच्छी बनती है अदरक इलायची की। और बस हो गई थी शाम तो सुबह हम लोगों ने ये सब चाय वगैरह पी के आराम वगैरह किया। उसके बाद हम लोग जो है शाम हो गई थी तो शाम को ट्रस्ट का खाना बच्चों को अच्छा नहीं लगा था तो बच्चों ने कहा, मम्मी कुछ बाहर खाया जाए। तो बाहर क्या है, इडली वगैरह। <coughs> सॉरी तो बाहर हम लोग जा रहे हैं, बेटी, हम और हस्बैंड। बस बाहर जो है जा रहे हैं, आप देख सकते हैं रूम से बहुत ही चलना पड़ता है। और यहाँ यहाँ गेट के सामने ही ये फाउंटेन लगा हुआ है तो आप देख सकते हैं रात में इसकी लाइट बहुत ही अच्छी लग रही है। और बस उसके बाद जो है हम लोग निकल जाएँगे बाहर और बाहर जा कर के देखेंगे खाने के लिए। और ये देखिए हम लोग जो है बाहर की साइड जा रहे हैं। तो बस।
और बस हम लोग जो है आ गए हैं बाहर। तो बाहर जो है हम लोग देखेंगे क्या है इस स्टॉल पर। तो यहाँ पर थी इडली, सांभर और चटनी। तो वही हम तीनों ने खाया और बच्चे के लिए जो है पैक करा लिया था। और इडली, सांभर, चटनी काफ़ी अच्छा था, लेकिन बच्चे के लिए मैंने कराई थी पाव भाजी पैक और उसको पाव भाजी पसंद है। वीडियो पसंद आए, like, share and subscribe. Thank you.